श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तो ये राशीफल चंदर राशी पर आधारित हैं चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते हैं वो चंदरमा की स्थिति लेकर आती है इस वजे से चंदरमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा करती हैं और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ दोस्तो चंद्रमा इस दिन आप की कुण्डली में दूसरे स्थान में रहेंगे यानि धनभाव में रहेंगे जी हाँ ये चंद्रमा की पोजीशन काफी अच्छी रहेगी ये दिन आप के लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है व्यापारियों को व्यापार में काफी इस दिन आप कही पर भी निवेश कर सकते हैं धन से जुड़ा पैसों से जुड़ा किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते हैं दोस्तों ये दिन आपके लिए आर्थिक तरकी के नए रास्ते खोल सकता है ये दिन आपको आर्थिक तरकी जरूर दिलाएगा आपके कि खरचे कम होंगे वह आई ज्यादा रहेगी फिजुल के खरचे पी इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी नोकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है ग्रहमान आपके पक्ष में है आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी आपके कारेक्षित्र में वातावरन आपके अनुकुल रहेगा सहकर्मचारियों का सहयोग आपको मिलेगा आपके अधिकारियों से शाबासी भी इस समय में आपको मिल सकती है यानि आपका काम बहुत बढ़िया रहेगा जिससे आपके अधिकारी आपसे प्रभावित होंगे आपके कामों में मन भी लगेगा बोनस या सیलरी बड़त भी इस समय में होने की समभावना रहेगी। धनप्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है। अगर इस समय में नोकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करें। अनुकुल है लाब जरूर मिलेगा। मनोमानचीत नोकरी आपको इस समय में मिल सकती है अगर स्टूडन्स की बात करते है तो स्टूडन्स के लिए समय शुब रहेगा इस समय में महत्व पुरुन फैसले ले और उस पर अमल करे लाब जरूर मिलेगा जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होगे आपके फ्यूचर के की भी संबावना रहेगी परिवार में कोई फंक्शन या कोई छोटी पर्टी होने की भी संबावना बनी रहेगी अगर पर्सनल लाइप की बात करते हैं लव लाइप के लिए ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है पार्टनर से मिलना घुमना फिरना साथ समय व्यतित करना इन चीजों के लिए समय काफी अनुकूल है एक दूसरे के प्रती प्यार बढ़ेगा वो संबंद अधिक मधूर बनेगे पार्टनर से बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अनबन बनी हुई है तो वो अनबन जरूर दूर होगी प्रयास जरूर करे अनबन या किसी तरह की दुरिया है तो मिट जाएगी दोस्तो हर काम में इस दिन आपको कामयाभी मिलने के संकेत है टेंचन नहीं रहेगा सोच पॉजिटिव रहेगी पेंडिंग कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है तो कोई पेंडिंग काम है तो इस समय में आप पूरा करने की कोशिश करे वो काम पूरे हो जाएगे Married Life भी इस समय में मधूर रहेगी Partners एक दुसरे को अच्छे से समझेगे प्यार वश्यांती का माहोल आपके घर में आपके परिवार में आपको इस समय में देखने को मिलेगा अगर स्वास्ते की बात करें सेहत की बात करें तो ये समय आपके स्वास्ते के लिए भी अच्छे संकेत दे रहा है दीहा सेहत सम्दित कोई भी परिशानिया आपको नहीं सताएगी पूरानी चल रही जो बीमारिया है उसमें भी आपको आराम मिलेगा इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छे रहेगी प्रसनताव आनंद में दीन व्यतित होगा दोस्तो स्वास्त अच्छा रहेगा उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करे अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है तो अपने फिटनेस पर अपने रहन सेन पर खान पान पर ध्यान जरूर दे सुबे टहलना जारी रखे, एक्जरसाइज जरूर करे, सोच पॉजिटिव रखे और मन में हमेशा अच्छे विचारों को आने दे क्योंकि हमारे मिन में जो भी विचार बार बार आते हैं उन विचारों से ही हमारा फ्यूचर बनता जाता है तो आमारे विचारों पर भी हमारा नियंत्रन होना काफी जरूरी होता है इस दिन सफेद रंका अगर आप इस्तेमाल करते है तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती, वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है, परन्तु हम उसको नहीं देख पाते, इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, ज दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फेक देते है, कही पर भी उतार देते है, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते या चपल डाइरेक्ली उतार देते है, दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कु वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव इफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तूरन्ती बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं ह इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है। है तरक्य ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है। तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें। धन्यवाद। यह तो, प्रूर कर फिर बाप्राव ट्रूर क take बडि़ा ठीर門 को